नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टोलिन टायर लिमिटेड कंपनी की आईपीओ के बारे में। कंपनी का यह आईपीओ आज 9 सितंबर से 11 सितंबर के बीच में खुलने जा रहा है। कंपनी ने जो प्राइस बैंड रखा है वो 215 से 226 रुपये का रखा है और एक लोट में आपको छियासठ शेयर मिलेंगे। कंपनी कुल टोटल 230 करोड़ रुपए का इशू साइज लेके आई है, जिसमें से 200 करोड़ कंपनी फ्रेश इशू के जरिए और 30 करोड़ रुपए कंपनी ऑफर फॉर सेल के जरिए अपनी हिस्सेदारी इसमें बेच रही है। 12 सितंबर के दिन आपको इसका अलॉटमेंट स्टेटस पता लग जाएगा। 13 सितंबर को आपका रिफंड वापस आ जाएगा और 13 सितंबर के दिन ही आईपीओ अलॉट होगा, उनके शेयर डीमैट अकाउंट में क्रेडिट हो जाएंगे और 16 सितंबर के दिन यह आईपीओ मार्केट में लिस्ट हो जाएगा। रिटेल कैटेगरी में आप मिनिमम एक लोट लगा सकते हैं और मैक्सिमम 13 लोट लगा सकते हैं। और अगर हम कंपनी के बिजनेस की बात करें तो यह कंपनी 2003 में स्टैब्लिश हुई थी। जैसे ही इसके नाम से क्लियर है टोलिन टायर, यह एक टायर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है और कंपनी इंडिया के अलावा Middle East, East Africa, Jordan, Kenya, Egypt, इसके साथ साथ 40 कंट्रियों में एक्सपोर्ट भी करती है। कंपनी का जो मेनली बिजनेस है वो दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, एक है टायर मैन्युफैक्चरिंग, दूसरा है tread rubber manufacturing. Tyre manufacturing में कंपनी फुल टायर बनाती है और दूसरा है ट्रेड रबड़ मैन्युफैक्चरिंग। जब हमारा टायर चलते चलते घिस जाता है तो हम नया टायर ना लेके उस टायर के ऊपर एक लेयर चढ़वा लेते हैं, जो कि कॉस्ट में काफ़ी सस्ता पड़ता है। जो उसके ऊपर लेयर चढ़ाई जाती है टायर के ऊपर, वो कहलाता है ट्रेड रबड़। तो ये कंपनी वो भी बनाती है। और अगर हम कंपनी के जो प्रोडक्ट देखें तो कंपनी कमर्शियल व्हीकल के लिए टायर बनाती है, एग्रीकल्चर के लिए टायर बनाती है, टू व्हीलर थ्री व्हीलर के लिए टायर बनाती है। कंपनी की टोटल तीन मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी हैं, जिसमें से दो केरला में है और एक जो तीसरी है वो इंडिया से बाहर यूएई में है। आइए अब हम कंपनी के फाइनेंशियल देख लेते हैं। तो इतना कोई डाटा कंपनी के फाइनेंशियल का अवेलेबल नहीं है, केवल मार्च 31 मार्च 2024 का ही डाटा अवेलेबल है। उसके अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो कंपनी का जो रिवेन्यू था वो 228 करोड़ रुपए का है
और कंपनी का जो प्रॉफिट है वो 26 करोड़ रुपए का है।
और कंपनी के पास टोटल पिचासी करोड़ रुपए के रिजर्व हैं और कंपनी के ऊपर 78 करोड़ रुपए का कर्जा है। अगर हम कंपनी के मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो कंपनी की जो मार्केट कैप है वो आठ सौ बानवे करोड़ रुपए की है। अगर हम ये देखें कंपनी जो ये पैसा रेज कर रही है, कंपनी उसको कहाँ यूज करेगी, तो कंपनी अपना और उसकी जो होली ओन सब्सिडरीज हैं, कंपनी उनके ऊपर जो कर्जा है कंपनी उसको चुकाने के लिए इस पैसे का यूज करेगी और कंपनी फ्यूचर की कुछ वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए भी इस पैसे का यूज करेगी और कंपनी के जो प्रमोटर्स हैं कुछ पैसे को अपने पर्सनल यूज के लिए भी यूज कर सकते हैं। अगर हम इस आईपीओ के ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो आज के दिन जो इस आईपीओ का ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है वो तीस रुपये का चल रहा है, जो कि थर्टीन परसेंट है। जैसे जैसे आईपीओ में जितना ज़्यादा सब्सक्रिप्शन होगा तो आपको कंपनी का जो ग्रे मार्केट है वो बढ़ते हुए भी नज़र आ सकता है। अगर हम टोटल ओवरऑल बात करें तो कंपनी के फाइनेंशियल इतने ज़्यादा अवेलेबल नहीं है। कंपनी जो करती है टायर मैन्युफैक्चरिंग और ट्रेड रबड़ का, उसमें उसके काफ़ी बड़े बड़े कंपटीटर हैं, जिसमें M R F tyre, J K tyre, अपोलो टायर, तो ये कंपटीटर भी काफ़ी ज़्यादा हैं और कंपनी का फाइनेंशियल का डाटा भी उतना अवेलेबल नहीं है। और लॉन्ग टर्म के लिए तो मैं अभी आपको मना ही करूंगा कि इस आईपीओ में आप ना लगाएं। और लेकिन 11 सितंबर के दिन जब इस आईपीओ में अगर सब्सक्रिप्शन ज़्यादा होता है तो उस दिन आप इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम चेक करके इसमें आईपीओ में अप्लाई कर सकते हैं। अगर उस दिन इसमें जो ग्रे मार्केट प्रीमियम है वो 40 या 50% के आसपास रहता है तो आप लिस्टिंग गेन के लिए इस आईपीओ में अप्लाई कर सकते हैं। तो अदरवाइज मैं आपको इस आईपीओ से दूर रहने की ही सलाह दूंगा। टायर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में और भी काफ़ी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, अगर आपको टायर मैन्युफैक्चरिंग में ही लगाना है तो आप अपने पैसों को वहां पे लगा सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।